राधे राधे। हमारे वेद शास्त्रों में Bhagwat Mahapuran का स्थान अग्रगण्य है। Bhagwat Mahapuran को विलक्षण ग्रंथ बतलाया गया, जिसके समान दूसरा कोई ग्रंथ नहीं है। वेद शास्त्रों में सबसे प्रमुख स्थान Bhagwat Mahapuran का है, जिसमें भक्ति की भावना को सबसे श्रेष्ठ माना गया। और Bhagwat Mahapuran में कोई कैतव नहीं है, कोई दोष नहीं है, जो परिपूर्ण भक्ति से सराबोर है। Bhagwat Mahapuran भगवान की कहानी है, कैसे इस सृष्टि की रचना होती है, कैसे इस सृष्टि का संचालन होता है, कैसे यह सृष्टि का विनाश होता है। Bhagwat Mahapuran हमें अपने अठारह हजार श्लोक, 335 अध्याय और 12 स्कंद में ये सारा ज्ञान हमें प्रदान करता है। पहला स्कंद कैंटो 1 में हमने परीक्षित महाराज की जन्म की कथा सुनी। उसके पहले भागवत महात्म्य का भी वर्णन है, जिसमें भागवत के महात्म्य की चर्चा हुई। दूसरे स्कंद में हम लोगों ने परी-, परीक्षित जी के कुछ प्रश्नों के उत्तर सुने। तीसरे चौथे स्कंद में हम सृष्टि का ज्ञान प्राप्त करते हैं, जिसमें बतलाया गया कि कैसे भगवान महाविष्णु का फॉर्म रूप लेते हैं और महाविष्णु जिन्हें प्रथम पुरुष कहा गया, वो इस सृष्टि की रचना के लिए अनंत ब्रह्मांड की रचना करते हैं। अनंत ब्रह्मांडों की रचना हो रही है और ये जो सृष्टि है वो अनंत है और उसमें से एक ब्रह्मांड हमारा है जिसमें चतुर्मुखी ब्रह्मा जी हैं, जो महाविष्णु के दूसरे रूप गर्भोदकशायी विष्णु के नाभि कमल से प्रकट होते हैं। उनके मानस पुत्र होते हैं 10 ऋषि, पुलस्त्य, पुलहा, अंगीरा और भी कई मानस पुत्र, कश्यप, करदम जी, फिर नारद जी का उद्गम होता है, रुद्र जी, शिव जी का उद्गम ब्रह्मा जी के कपाल से, और इस तरह से सृष्टि आगे बढ़ती है। फिर जब सृष्टि का विकास पूर्ण गति से नहीं होता है तब ब्रह्मा जी साधना में बैठते हैं और उनके शरीर से मनु और शतरूपा का जन्म होता है। जिन मनु और शतरूपा से मैथुनी सृष्टि प्रारंभ होती है और मनु और शतरूपा के पांच उनके पुत्र और पुत्रियां होते हैं। दो पुत्र उत्तानपाद और प्रियव्रत और तीन पुत्री देवहूति, आहुति और प्रसूति। तो इनके वंशों की कथा है Bhagwat Mahapuran में और अनंत इसके आयाम हैं, इसका रस अनंत है। इतना समझ लें कि Bhagwat Mahapuran को वेद रूपी वृक्ष का, वेद रूपी कल्प वृक्ष का पका हुआ फल माना जाता है, जिसे लीला शुक जो पैरट है उसने इसे टेस्ट किया हुआ है। और ऐसा फल है जिसमें न तो कोई गुठली है, न कोई छिलका है, न कोई रेशे हैं, इसमें सिर्फ रस ही रस है। उसी Bhagwat Mahapuran में अभी हम लोगों ने चार स्कंद तक की यात्रा पूरी की है और चौथे स्कंद के अंत में जब हम लोग उत्तानपाद जी के वंश का अध्ययन कर रहे हैं, उत्तानपाद जी के पुत्र ध्रुव जी और उनके वंश में राजा अंग, राजा वेन और राजा प्राचीन बरही, इन पर्सनालिटीज़ का अध्ययन कर रहे हैं। तो प्राचीन बरही के जो पुत्र हैं प्रचेता, जिनकी संख्या दस है, वो भी बहुत ऊंचे भक्त हैं और उनको कैसे भगवान शिव उनको ज्ञान दिलाते हैं उसे रुद्र गीत में प्रकट किया गया है Bhagwat Mahapuran में। तो उसी रुद्र गीत से हम लोग कुछ श्लोक को पढ़ेंगे। रुद्र गीत भागवत के चतुर्थ स्कंध में श्लोक संख्या तैंतीस से प्रारंभ होती है और श्लोक संख्या उन्यासी सेवेंटी नाइन तक जाती है। और रुद्र गीत में भगवान शिव ने भगवान की स्तुति की है और उनके ग्लोरीज को बतलाया है। तो अत्यंत ही विलक्षण कथा है ये, अत्यंत ही विलक्षण स्तुति है और उस रुद्र गीत से हम लोग कुछ श्लोक को पढ़ते हैं।
अथानघांग्रे अस्तव कीर्तितीर्थयो रन्तर्बहि स्नान विधूत पाप्मनां भूतेष्वनुक्रोशसु सत्त्वशीलिनां स्यात्संगमोनुग्रह एसनस्त्व। श्लोक संख्या 58, अट्ठावन। प्रभु, आपके चरण संपूर्ण पाप राशि को हर लेने वाले हैं। हम तो केवल यही चाहते हैं कि जिन लोगों ने अपनी कीर्ति, जिन लोगों ने आपकी कीर्ति और तीर्थ गंगा जी में आंतरिक और बाह्य स्नान करके मानसिक और शारीरिक दोनों प्रकार के पापों को धो डाला है तथा जो जीवों के प्रति दया, राग द्वेष रहित चित्त तथा सरलता आदि गुणों से युक्त हैं, उन आपके भक्तजनों का संग हमें सदा प्राप्त होता रहे। यही हम पर आपकी बड़ी कृपा होगी। भगवान शिव जो भगवान ही हैं, वो रुद्र के रूप में प्रचेताओं को यह ज्ञान दे रहे हैं। जब प्रचेता दस जिनकी संख्या है, दस भाई जब वो अपनी यात्रा में निकलते हैं, वो समुद्र में खड़े रहकर स्तुति करने के लिए, तपस्या करने के लिए जा रहे हैं, तभी उनको शिव जी दर्शन देते हैं और ये ज्ञान उनको बतला रहे हैं। तो अभी हम लोगों ने श्लोक संख्या अट्ठावन पढ़ी और अब आगे के श्लोक पढ़ते हैं। उनसठ। न यस्य चित्तं बहिरर्थ विभ्रमं तमो गुहायां च विशुद्धमाविशत् यद्भक्तियोगानुगृहीत मंजसा मुनिर्विचष्टे ननु तत्र ते गतिम। जिस साधक का चित्त भक्ति योग से अनुगृहित एवं विशुद्ध होकर न तो बाह्य विषयों में भटकता है और न अज्ञान गुहा रूप प्रकृति में ही लीन होता है, वह अनायास ही आपके स्वरूप का दर्शन पा जाता है। श्लोक संख्या साठ। यत्रेदं व्यज्यते विश्वं विश्वस्मिन् अवभाति यत् तत्त्वं ब्रह्म परम ज्योतिर् आकाशमिव विस्तृतम। जिसमें यह सारा जगत दिखाई देता है और जो स्वयं संपूर्ण जगत में भास रहा है, वह आकाश के समान विस्तृत और परम प्रकाश में ब्रह्म तत्व आप ही है। श्लोक संख्या इकसठ। यो माययेदं पुरुरूपया सृजद बिभर्ति भूय छपयत्य विक्रियः यद्वेद बुद्धि सदिवात्मयोनिः।
मधुस्थया तमात्मतंत्रं भगवन् प्रतीमहि। भगवान, आपकी माया अनेक प्रकार के रूप धारण करती है। इसी के द्वारा आप इस प्रकार जगत की रचना, पालन और संहार करते हैं, जैसे यह कोई सद वस्तु हो, किंतु इससे आप में किसी प्रकार का विकार नहीं आता। माया के कारण दूसरे लोगों में ही भेद बुद्धि उत्पन्न होती है। आप परमात्मा पर वह अपना प्रभाव डालने में असमर्थ होती है। आपको तो हम परम स्वतंत्र ही समझते हैं। श्लोक संख्या बासठ। क्रियाकलापैरिदमेव योगिनः श्रद्धान्विता साधु यजन्ति सिद्धये भूतेन्द्रियान्तःकरणोपलिक्षतं वेदे च तंत्रे च त एव कोविदः। आपका स्वरूप पंचभूत, इंद्रिय और अंतःकरण के प्रेरक रूप से उपलक्षित होता है। जो कर्मयोगी पुरुष सिद्धि प्राप्त करने के लिए तरह तरह के कर्मों द्वारा आपके इस सगुण साकार स्वरूप का श्रद्धापूर्वक भली भांति पूजन करते हैं, वे ही वेद और शास्त्रों के सच्चे मर्मज्ञ हैं। श्लोक संख्या तिरसठ। त्वमेक आद्य पुरुष सुप्त शक्ति अस्तया रजस्तत्त्वतमो विभिद्यते। महानहं खं मरुदग्निवार्दरः सुरर्षयो भूतगणा इदं यत। प्रभो, आप ही अद्वितीय आदि पुरुष हैं। सृष्टि के पूर्व आपकी माया शक्ति सोई रहती है, फिर उसी के द्वारा सत्व, रज और तम रूप गुणों का भेद होता है और इसके बाद उन्हीं गुणों से महतत्व, अहंकार, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, देवता, ऋषि और समस्त प्राणियों से युक्त इस जगत की उत्पत्ति होती है। श्लोक संख्या चौसठ। शिष्टं स्वशक्त्येदमनुप्रविष्ट चतुर्विधं पुरमात्मांशकेन अथो विदुस्तं पुरुषं सन्तमन्त भुरङ्क्ते ऋषिकैर्मधुसारगमयः। फिर आप ही फिर आप अपनी ही माया शक्ति से रचे हुए इन जरायुज, अंडज, स्वेदज और उद्भिज भेद से चार प्रकार के शरीरों में अंश रूप से प्रवेश कर जाते हैं और जिस प्रकार मधुमक्खियां अपने ही उत्पन्न किए हुए मधु का आस्वादन करती है, उसी प्रकार वह आपका अंश उन शरीरों में रहकर इंद्रियों के द्वारा इन तुच्छ विषयों को भोगता है। आपके उस अंश को ही पुरुष या जीव कहते हैं। श्लोक संख्या पैंसठ। स एष लोकानति च चण्डवेगो विकर्षसि त्वं खलु कालयानः। भूतानि भूतैर्नुमयेत्तत्त्वो घनावलिर्वायुरिवाविषह्यः। प्रभो, आपका तत्वज्ञान प्रत्यक्ष से नहीं अनुमान से होता है। प्रलय काल उपस्थित होने पर काल स्वरूप आप ही अपने प्रचंड एवं असह्य वेग से पृथ्वी आदि भूतों को अन्य भूतों से विचलित कराकर समस्त लोकों का संहार कर देते हैं। जैसे वायु अपने असहनीय एवं प्रचंड झोंकों से मेघों के द्वारा ही मेघों को तितर बितर करके नष्ट कर डालती है। श्लोक संख्या छियासठ। प्रमत्तमुच्चैरिति कृत्य चिंतया प्रवृद्धलोभं विषयेषु लालसं त्वं प्रमत्त सहसाभिपद्यसे क्षुल्ले लिहानो अहिरीवखुमन्तकः। भगवान, यह मोहग्रस्त जीव प्रमादवश हर समय इसी चिंता में रहता है कि अमुक कार्य करना है। इसका लोभ बढ़ गया है और इसे विषयों की ही लालसा बनी रहती है। किंतु आप सदा ही सजग रहते हैं। भूख से जीव लपलपाता हुआ सर्प जैसे चूहे को चट कर जाता है, उसी प्रकार आप अपने काल स्वरूप से उसे सहसा लील जाते हैं। श्लोक संख्या सड़सठ। कस्त्वत्पदाब्जं विजहाति पंडितो यस्तेवमान्नव्यमानकेतनः विशङ्कयास्मद् गुरुर्चति स्म यद विनोपपत्तिं मनवश्चतुर्दश। आपकी अवहेलना करने के कारण अपनी आयु को व्यर्थ मानने वाला ऐसा कौन विद्वान होगा जो आपके चरण कमलों को बिसारेगा। इसकी पूजा तो काल की आशंका से ही हमारे पिता ब्रह्मा जी और स्वयंभव आदि चौदह मनुओं ने भी बिना कोई विचार किए केवल श्रद्धा से ही की थी। ब्रह्मन, इस प्रकार सारा जगत रुद्र रूप काल के भय से व्याकुल है। अतः परमात्मन, इस तत्व को जानने वाले हम लोगों के तो इस समय आप ही सर्वथा भय शून्य आश्रय हैं। तो इस प्रकार हम लोगों ने रुद्र गीत विलक्षण Bhagwat Mahapuran के चतुर्थ स्कंद के 24वें अध्याय से कुछ श्लोक हम लोगों ने पढ़ा, जिसमें भगवान शिव परम सत्ता भगवान की ग्लोरीज को, उनके ऑप्युलेंसेस को बता रहे हैं, उनकी विभूतियों को बता रहे हैं और इतनी रस भरी इस Bhagwat Mahapuran में हमें यह झांकी मिलती है। राधे राधे।